नमस्कार, आप देख रहे हैं Easy Shiksha. मैं हूं आपके साथ वंशिका चौहान। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की कहानी की, जिसका शीर्षक है सच्ची सफलता और विफलता। रमेश और सुरेश जुड़वा भाई थे। वे बचपन से एक ही स्कूल में और एक ही कक्षा में पढ़ते थे। अब वे दोनों दसवीं कक्षा के छात्र थे। उनकी ही कक्षा में अनिकेत नाम का एक छात्र था, जो बहुत ही अमीर परिवार से था। एक दिन अनिकेत अपने जन्मदिन पर बहुत महंगा सा मोबाइल लेकर स्कूल आ गया। सभी उसे देखकर बहुत चकित हो गए। हर कोई उस मोबाइल के बारे में बात कर रहा था। तभी कक्षा के एक छात्र ने अनिकेत से पूछा, यार ये कितना महंगा मोबाइल है, तुझे किसने दिया? मेरे भाई ने मुझे मोबाइल गिफ्ट किया है, कल ही वो विदेश से आया है, अनिकेत ने अपना मोबाइल दिखाते हुए कहा। यह सुनकर कक्षा में सभी उसके भाई की तारीफ करने लगे। हर कोई यही सोच रहा था कि काश उनका भी कोई ऐसा भाई होता। रमेश भी कुछ ऐसा ही सोच रहा था। उसने सुरेश से कहा, काश हमारा भी कोई ऐसा भाई होता ना। पर सुरेश की सोच अलग थी। उसने कहा, काश मैं भी ऐसा बड़ा भाई बन पाता। तो बच्चों, हमें इस कहानी से शिक्षा मिलती है कि हमारी सफलता और विफलता हमारे दृष्टिकोण पर काफी हद तक निर्भर करती है। हमारी सोच ही है जो हमें एक अच्छा व्यक्ति बनाती है। इसलिए बच्चों, आज आप सभी को चित्र बनाना है रमेश और सुरेश का और हमें भेजना है हमारे इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अगर आपको हमारी आज की कहानी पसंद आई हो तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। हमें सपोर्ट कीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। धन्यवाद।